Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं अपने class 12 की Geography के चैप्टर नंबर 10 मानव बस्ती के बारे में। पार्ट 1 होने वाला है इस चैप्टर का, ये पार्ट 2 आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। साथ ही साथ हमेशा की तरह सभी नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उन्हें चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल के लिए हम अपना चैप्टर शुरू करेंगे और देखेंगे इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है। हमें बात करनी है मानव बस्तियों के बारे में। ग्रामीण बस्तियाँ इसके अंदर हम कंप्लीट कर देंगे, नगरीय बस्ती आपको अगली वीडियो के अंदर मिल जाएंगी। तो फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले यही समझते हैं कि आखिर मानव बस्ती होती क्या है। तो ये डेफिनेशंस अगर आप पेपर में भी लिखेंगे तो बिल्कुल अच्छे से मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि यही डेफिनेशन है। देखिए मैं बताता हूँ, मानव बस्ती उस क्षेत्र को कहा जाता है जहाँ पर मानव स्थायी रूप से बसा हुआ है, यानी ऐसी जगह जहाँ पर मानव स्थायी रूप से बसा हुआ होता है उसी को क्या बोलते हैं, मानव बस्ती बोलते हैं। यानी एक ऐसा क्षेत्र, दूसरे शब्दों में अगर आप समझे तो एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर लोग स्थायी रूप से रहते हैं और अपना जीवन यापन उसी क्षेत्र में करते हैं, उसी को क्या कहते हैं, मानव बस्तियाँ कहते हैं। इसको दो आधारों पर बांटा जाता है, यानी दो आधारों पर इसे क्या किया जाता है, विभाजित किया जाता है दो अलग-अलग भागों में। पहली कौन सी स्थिति के आधार पर और दूसरी कौन सा बनावट के आधार पर। तो देखते हैं ज़रा, सबसे पहले हमारे पास बात आती है कौन सी, स्थिति के आधार पर। तो मानव बस्तियों का स्थिति के आधार पर जब भी विभाजन पूछा जाएगा तो आप ये वाला टॉपिक लिखेंगे, अगर बनावट के आधार पर पूछा जाएगा तो अगला वाला जो अभी आगे एक्सप्लेन करेंगे वो वाला लिखेंगे। तो स्थिति के आधार पर मानव बस्तियों का विभाजन मुख्य रूप से ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्ती में किया जाता है। नगरीय और ग्रामीण बस्तियों का विभाजन कैसे किया जाता है, तो देखो ऐसा तो कोई है नहीं कि स्पष्ट मापदंड है कि भाई ये नगर है ये गांव है, तो इसीलिए हम दो चीज़ों को मान के चलते हैं, एक तो जनसंख्या और दूसरा व्यवसाय। यानी जहाँ की जनसंख्या ज़्यादा हो और व्यवसाय में लोग कौन से लगे हों, जैसे कि द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में, जो द्वितीयक हमारा उत्पादन वाला क्षेत्र होता है और तृतीयक कौन सा होता है, सेवा वाला क्षेत्र। तो अगर जनसंख्या ज़्यादा है और द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में लोग ज़्यादा काम कर रहे हैं, इसका मतलब वो क्या है, नगर है। और दूसरी तरफ अगर जनसंख्या कम है और ज़्यादातर लोग कृषि का काम कर रहे हैं तो वो कौन सा हो जाएगा आपका, ग्रामीण बस्तियाँ हो जाएगा। तो ग्रामीण बस्तियाँ वह क्षेत्र हो गया जहाँ पर लोग क्या करते हैं, कृषि ज़्यादा करते हैं और उस जगह जनसंख्या जो होती है वो कम होती है। और नगरीय बस्तियाँ वो क्षेत्र हो गया जहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा होती है और ज़्यादातर लोग प्राथमिक क्षेत्र नहीं बल्कि द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में लगे होते हैं। ऐसे करके आपको याद रखना है, ठीक है। तो जो दूसरा हमारे सामने आता है वो होता है बनावट के आधार पर। तो बनावट के आधार पर मुख्य रूप से ना हम दो भागों में बांटते हैं, पहली होती है सनहत बस्तियाँ और दूसरी होती है प्रकीर्ण बस्तियाँ। तो जो सनहत बस्तियाँ होती है ना वो पास पास बसी होती है। जैसे आप शहरों में देखेंगे, दिल्ली जैसे शहरों में तो जो घर वगैरह होते हैं वो अगल बगल होते हैं, यानी पास पास होते हैं, ठीक है। तो इन्हें बोलते हैं सनहत बस्तियाँ। दूसरी तरफ जो प्रकीर्ण बस्तियाँ होती हैं, प्रकीर्ण बस्तियों में क्या होते हैं, घर दूर दूर होते हैं। जैसे आप गाँव वगैरह जाएँ या पहाड़ी इलाकों में जाएँ तो आप देखेंगे दुकानें घर वगैरह बहुत दूर दूर होते हैं, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, प्रकीर्ण बस्तियाँ। तो सिंपल सा इतना याद रखना है, सनहत बस्तियों में घर पास पास होते हैं, प्रकीर्ण बस्तियों में घर दूर दूर होते हैं। अब सनहत बस्तियाँ कहाँ पर आपको दिल्ली वगैरह जैसे बड़े बड़े शहरों के अंदर मिलेंगी, यानी ये उपजाऊ मैदानी क्षेत्रों में विकसित होती हैं क्योंकि यहाँ पर लोग रहना ज़्यादा पसंद करते हैं।
दूसरी तरफ जो दूसरे टाइप की बस्तियाँ, कौन सी बस्तियाँ थी भाई, जो हमारी प्रकीर्ण बस्तियाँ थी, वहाँ पर मुख्य रूप से क्या होता है कि दूर घर जो होते हैं वो दूर दूर होते हैं, तो इसीलिए वो आपको पहाड़ों और गाँव वगैरह में ज़्यादा देखने को मिलेंगी। बेसिक सा जो डिफरेंस है वो यही है कि सनहत बस्तियों में जो घर वगैरह होते हैं वो बहुत ज़्यादा पास पास होते हैं, जबकि प्रकीर्ण बस्तियों में घर वगैरह दूर दूर होते हैं। अब आप ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्तियों के बारे में डिस्कस करेंगे। ग्रामीण बस्तियां मैंने आपको पहले ही बता दी थी, ऐसी बस्तियां जहां पर जनसंख्या कम होती है और जो रहने वाले लोग होते हैं वो मुख्य रूप से प्राथमिक कार्यों में लगे होते हैं, जैसे कृषि हो गया, ठीक है, मत्स्य पालन हो गया, इसके अलावा अन्य कार्य जो कि प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं जैसे पशुपालन हो गया, तो ये सब। अब ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप क्या होते हैं, मतलब ग्रामीण बस्तियों को भी बांटा जाता है। देखो जैसे बस्तियां, जो मानव बस्तियां थी उनको दो में बांट दिया, एक तो हो गई मानव बस्ती जो कि ग्रामीण वाली, और एक हो गई कौन सी, नगरीय वाली। अब ग्रामीण को भी अलग अलग भागों में बांटते हैं। अब हम ग्रामीण के अलग अलग भागों के बारे में बात करेंगे। तो ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप ये दिखाते हैं कि भाई मकानों की स्थिति कैसी है। तो देखो तीन आधारों पर करते हैं हम इनका वर्गीकरण। पहला हो गया विन्यास के आधार पर, दूसरा कार्य के आधार पर, तीसरा आकृति के आधार पर। तो वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ये वाला बिल्कुल सिंपल सा है विन्यास के आधार पर। देखो मैदानी ग्राम होते हैं, सिंपल सी बात है, जो मैदानों में विकसित होंगे वो क्या होंगे, मैदानी ग्राम होंगे, ठीक है। पठारी ग्राम होते हैं, जो पठार वगैरह पर विकसित होंगे वो पठारी ग्राम। इसी तरीके से जो सागर के तट या नदी के तट वगैरह पर विकसित होंगे तटीय ग्राम। वन ग्राम जो वनों के आसपास या वनों के अंदर विकसित होंगे वन ग्राम हो गए। और मरुस्थलीय ग्राम यानी ऐसे गांव जो कि कहाँ पर विकसित होते हैं, मरुस्थल यानी डेजर्ट वगैरह में ज़्यादा डेवलप होंगे, जो वहाँ पर पाए जाएंगे उन्हें बोलेंगे मरुस्थलीय ग्राम। इसके बाद अगर हम बात करें किसके कार्य के आधार पर, तो कुछ होते हैं कृषि ग्राम। कृषि ग्राम का मतलब हो गया कि उस गांव के अंदर ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, कृषि का काम करेंगे, कृषि का काम करेंगे, इसीलिए क्या हो गया वो कृषि ग्राम हो गया। दूसरे होते हैं मछुआरों के गांव, लकड़हारों के गांव, पशुपालक के गांव। सिंपल सा है, बिल्कुल नाम से ही आपको समझ आ रहा होगा कि जहां पर जिस गांव के अंदर लोग ज़्यादातर जो काम करते हैं उसी के नाम पर उस गांव को रख देते हैं। जैसे जहां पर ज़्यादा मछुआरे होंगे वो मछुआरों का गांव हो गया, जहां पर ज़्यादा पशुपालन हो गया वो पशुपालकों का गाँव होगा, ठीक है। इसके बाद आता है लास्ट वाला जो हमारा है कौन सा, आकृति के आधार पर। इसके मैं आपको एक एक चित्र भी दिखाता चलूंगा जिससे आपको समझने में ज़्यादा आसानी रहेगी। तो पहला होता है रेखिक प्रतिरूप। तो इसमें क्या होता है कि बस्तियां, मकान जो होते हैं ना वो सड़कों के या फिर रेलवे लाइनों के ना आसपास विकसित हो जाते हैं, तो वो सीधी रेखा में घर बने होते हैं, ठीक है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे चित्र के अंदर तो यहाँ पर आपको अच्छे से दिखाई देगा, ये जो ऊपर वाला आपको दिख रहा होगा ये वाला, ये रेखिक प्रतिरूप है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है कि देखिए बीच में सड़क दिख रही है, उसके दोनों तरफ मकान है, तो ये बिल्कुल सीधी रेखा में है, इसीलिए क्या बोलते हैं इसे रेखिक प्रतिरूप बोलते हैं। दूसरा जो है हमारा वो कौन सा, आयताकार प्रतिरूप। आयताकार प्रतिरूप का मतलब होता है कि जब सड़कें एक दूसरे को समकोण पे काटती है, यानी ऐसे और ऐसे काटती है, तो ये जो ये यहाँ पर घर होते हैं देखो ये आयताकार बन जाते हैं, ये भी आयताकार शेप में बने होते हैं, और ये वाले भी और ये वाले भी, तो इसीलिए इसे क्या बोला जाता है, आयताकार प्रतिरूप बोला जाता है। फिर आता है वृत्ताकार प्रतिरूप। वृत्ताकार प्रतिरूप बेसिकली क्या होता है, झीलों और तालाबों आदि के आसपास विकसित होता है। तो जैसे आपको झील दिख रही है इसके आसपास जो घर विकसित हो जाएंगे उसी को क्या बोलेंगे, वृत्ताकार प्रतिरूप बोलेंगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है कौन सा, तारे के आकार का प्रतिरूप। जब क्या होता है ना कि बहुत सारी सड़कें एक ही जगह पर आकर मिल जाती हैं, तो उससे क्या होता है कि एक तारे के आकार की शेप क्रिएट हो जाती है, ठीक है। उसी को हम बोलते हैं तारे के आकार का प्रतिरूप। जो आपको सबसे पहला चित्र दिख रहा है ना, ये वाला, ये देखिए तारे के आकार का प्रतिरूप है। यहाँ पर बहुत सारी क्या है, सड़कें एक साथ आकर मिल रही हैं, जिससे उसके आसपास एक तारे जैसी आकृति क्रिएट हो गई है। नेक्स्ट है आपका टी आकार का प्रतिरूप। टी आकार के प्रतिरूप में क्या होता है कि तिराहे पर आकर विकसित होती है। देखिए जैसे एक सीधी सड़क आ रही है और एक सामने से आ रही है, तो ये एक टी जैसा बन गया ना, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, टी आकार का प्रतिरूप। जैसे इस चित्र में देखेंगे तो ऐसे करके आपको एक आकृति दिखेगी यहाँ पर, ठीक है। ये सीधी सड़क जा रही है और ये नीचे की तरफ जा रही है, तो इसी को बोलते हैं क्या, टी आकार का प्रतिरूप। तो बेसिकली ये है क्या कि भाई घर किस प्रकार से बने हुए हैं, बस यही हमें देखना होता है इसमें। नेक्स्ट आपके पास आता है वाई आकार का प्रतिरूप। तो जैसे यहाँ पर इस चित्र में आप देखेंगे, देखो एक सड़क ये जा रही है, एक सड़क ये जा रही है और सामने से एक सीधी सड़क आ रही है। तो क्या होता है कि जब दो रास्ते आकर किसी तीसरे रास्ते से मिल जाते हैं, तो ये दो रास्ते आकर इस तीसरे रास्ते से मिल रहे हैं, जिससे वाई आकार की, यानी वाई से आकार की एक स्थिति पैदा हो जाती है, उसी को क्या बोलते हैं, वाई आकार का प्रतिरूप। और नेक्स्ट होता है क्रॉस आकार का प्रतिरूप। इसके अंदर देखिए जैसे क्रॉस ड्रॉ हो गया है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि ये बीच में तो नदी है और ऊपर से पुल जा रहा है। अब आप कहेंगे ये तो आयताकार प्रतिरूप भी हो सकता है, पर ये आयताकार नहीं होता, क्योंकि आयताकार में दोनों सड़कें होती है, ठीक है। जबकि इसमें बीच में क्या होता है, एक नदी या फिर कोई नाला वगैरह हो सकता है, उसके आसपास जो घर विकसित हो जाते हैं उनसे क्या बोलते हैं, दोहरा प्रतिरूप या फिर क्रॉस आकार का प्रतिरूप। I hope कि ये सब क्लियर होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेशन में जाकर पूछ सकते हैं। साथ ही साथ लाइव क्लासेस भी चल रही हैं हमारी, उनके अंदर भी आस्क कर सकते हैं। और अगर आपको ई बुक वगैरह चाहिए, डिटेल नोट्स चाहिए, तो सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सारा कंटेंट अवेलेबल है। अगर अभी अभी चैनल पर आए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। बिल्कुल पहली बुक इसी के साथ क्या होगी, कंप्लीट हो जाएगी। दूसरी बुक की वीडियोस जल्दी ही आ जाएंगी। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि मोस्टली पेपर्स में पूछा जाता है कि भाई ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, यानी ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो ग्रामीण बस्तियों को क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं। तो वन बाय वन देखेंगे हम। देखिए सबसे पहले तो जल की आपूर्ति, कि पानी की आपूर्ति है या नहीं, यानी पानी उपलब्ध है या नहीं है। तो कोई भी व्यक्ति वहाँ पर बसना ज़्यादा प्रेफर करता है जहाँ पर उसे पानी वगैरह मिले। तो ऐसा ही ग्रामीण बस्तियों के साथ होता है, क्योंकि पानी तो मूलभूत आवश्यकता है ना, तो इसी वजह से ग्रामीण बस्तियाँ वहीं पर ही ज़्यादा विकसित होती हैं जहाँ पर जल की आपूर्ति क्या होती है, अच्छी होती है। दूसरा भूमि, तो मानव बस्तियाँ सदैव क्या होता है, मानव बस्तियाँ सदैव उपजाऊ भूमि के आसपास ही विकसित होती हैं, क्योंकि ऐसी भूमि को पर कृषि करना क्या होता है, सरल होता है और कृषि करके वो खा सकते हैं। तो भोजन नहीं मिलेगा तो कैसे जिएंगे। तो इसी वजह से ऐसी जो, जो आपकी बस्तियाँ होती हैं वो हमेशा उपजाऊ भूमि के आसपास विकसित होते हैं। नेक्स्ट होता है उच्च भूमि क्षेत्र, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको एक चित्र भी दिख जाएगा, इसके बारे में एक्सप्लेन करता हूँ अभी मैं। उच्च भूमि क्षेत्र का मतलब हो गया कि मानव बस्तियां मुख्य रूप से उच्च भूमि क्षेत्र में विकसित होती हैं, ताकि जैसे बाढ़ आए या कोई अन्य प्राकृतिक आपदा आए तो उससे बचा जा सके। तो जो ऊंची भूमि होती है ना वहाँ पर विकसित होती है। और अगर कहीं ऊंची भूमि नहीं होती तो लोग ऐसे स्तंभों के ऊपर अपना घर बना लेते हैं, जिससे वो बाढ़ जैसी स्थिति से क्या हो, बचे रहें। इसके बाद जो नेक्स्ट कारण है वो है गृह निर्माण सामग्री। अब देखो आपको घर बनाने के लिए सामग्री तो चाहिए ना, यानी अगर आप किसी ऐसी जगह पर घर बनाओ जहाँ पर बनाने के लिए ईंटें ही ना हो, ठीक है, या अगर मान लो आप बैम्बू वगैरह से भी बना रहे हो, लकड़ी से बना रहे हो तो लकड़ी ना हो, तो इसलिए गृह निर्माण सामग्री जहाँ पर उपलब्ध होती है वहीं पर ही ज़्यादा बस्तियाँ क्या होती हैं, विकसित होती हैं। इसके अलावा सुरक्षा, ठीक है, अब जंगलों में कोई व्यक्ति क्यों नहीं रहता, क्योंकि वहाँ पर जानवरों का खतरा होता है, ठीक है, तो इसी वजह से सुरक्षा, ठीक है, तो जहाँ पर सुरक्षा की व्यवस्था ज़्यादा अच्छी होती है, ठीक है, तो हमेशा मानव एक ऐसे क्षेत्र को ही चुनता है जो उसके लिए क्या हो, सुरक्षित हो, ठीक है, और जहाँ वो आराम से सुखमय जीवन क्या कर सके, जी सके, ठीक है, शायद नहीं होगा ये सुखमय जीवन होगा, ये मिस टाइप हो गया मे बी, ठीक है, तो सुखमय जीवन क्या करे, जी सके। तो ये सब कारण है जो क्या करते हैं, ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करते हैं। अब ग्रामीण बस्तियों की समस्या क्या है, ये भी बहुत बार पूछा गया है, तो बहुत सारी समस्याएं। देखिए जैसे आप गांव वगैरह में जाओगे तो आपको वो देखने को मिल जाएगा, ये तो प्रैक्टिकल सा क्वेश्चन है। जैसे पानी पीने की समस्या हो गई, साफ पानी की उपलब्धता कम रहती है, ठीक है, बाढ़ और सूखे की समस्या हो गई, कभी तो बाढ़ आ जाती है और कभी सूखा पड़ जाता है। सिंचाई के साधनों का अभाव है, भाई जो गांव के लोग होते हैं ज़्यादातर कृषि करते हैं, अब क्योंकि सिंचाई के साधन नहीं है तो कभी-कभी बाढ़ की वजह से फसल खराब हो जाती है, कभी-कभी सूखे की वजह से खराब हो जाती है। शौचालय की समस्या होती है, ठीक है। इसके अलावा कूड़ा निपटान की समस्या, गांव के अंदर अगर आप देखो तो कोई आ, ऐसे कूड़ा निपटान की कोई इतनी बड़ी व्यवस्था होती नहीं है, जिस वजह से कूड़े निपटान की समस्या होती है। इसके अलावा कच्चे मकान होने की वजह से वर्षा दौर में पानी की समस्या, अब गाँव के अंदर अब तो फिर भी डेवलपमेंट हो गया, फिर भी बहुत सारे गाँव ऐसे होंगे जहाँ पर अभी भी क्या होता है, कच्चे मकान होते हैं। तो इन कच्चे मकानों के अंदर क्या होता है, जब वर्षा वगैरह होती है तो पानी वगैरह आता है, ठीक है, जिस वजह से क्या होती है, समस्या होती है। कच्ची सड़कें हैं अभी भी गांव के अंदर, जिस वजह से बारिश या ख़राब मौसम के अंदर क्या होता है कि उन सड़कों का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव है, इसी वजह से आज भी बहुत सारे लोग हेज हैज़ा या पीलिया जैसी बीमारियों से क्या रहते हैं, मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, किसके अंदर, गाँव वगैरह के अंदर। तो ये सब क्या है, ग्रामीण बस्तियों की समस्याएं हैं। सभी पार्ट्स देखिए, प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट कीजिए। साथ ही साथ नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बाकी के कंटेंट के लिए। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ऐसी और वीडियोस के लिए। लाइक कीजिए इस वीडियो को, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाने के लिए। Thank you very much. और साथ ही साथ पार्ट टू ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल ये चैप्टर आपको क्लियर हो जाएगा।